राम राम किसान भाइयों किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे गोभी की बारे में कि गोभी में अगेती झुलसा व सड़न गलन की समस्या बहुत आती है। वैसे गोभी की खेती भारत के लगभग सभी राज्यों में की जाती है, लेकिन जहाँ पर बरसात के मौसम में की जाती है वहाँ पर अगेती झुलसा व सड़न गलन की समस्या गोभी में बहुत ही अधिक आती है। किसान भाइयों, वीडियो में जानकारी में आगे बढ़ने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें, बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। किसान भाइयों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मैं एक खेत में किसान भाइयों से मिलने आया हूं और आप देख रहे हैं हमारे हाथ में जो पत्ता है इसमें अगेती झुलसा लग चुका है। और इसके साथ साथ कभी-कभी आप देखते हैं कि गोभी की फसलों में गोभी का जो फूल आता है उसमें कालापन आ जाता है, जो एक प्रकार का फंगस होता है, और इसमें सड़न गलन की भी समस्या आती है, इसमें तना भी गलने लगता है। तो इन सभी चीज़ों की जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देना चाहते हैं कि आप इस समस्या से किस दवा के माध्यम से निजात पा सकते हैं, छुटकारा पा सकते हैं और किस दवा का प्रयोग आपको इस समस्या में करना चाहिए। सर्वप्रथम जानकारी आपको देना चाहते हैं किसान भाइयों, यदि समस्या ज़्यादा गंभीर नहीं है, अभी शुरुआती दौर है, तो आप सिजेंटा कंपनी का रिडोमिल गोल्ड, जिसमें मेटालैक्सिल और मेनकोजेब दोनों का कॉम्बिनेशन पाया जाता है, ये कॉन्टैक्ट और सिस्टमेटिक दोनों प्रकार के फंगिसाइड इसमें मिश्रित होते हैं और इसका प्रयोग आपको दो से तीन ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से घोल बनाकर आप अपनी गोभी की फसल पर छिड़काव करें। उसके बाद में आता है कि यदि समस्या बहुत तेज़ी से बढ़ रही है, झुलसा बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है और सड़न गलन की समस्या भी बहुत तेज़ी से बढ़ रही है, तो इससे आपका नुकसान हो सकता है। तो इस स्थिति में आप सिजेंटा कंपनी की जो Amistar_Top दवा आती है, जिसका केमिकल अजोस अजोक्सीट्रोबिन अठारह दशमलव दो परसेंट और उसके साथ साथ डाइफेनाकोनाजोल ग्यारह दशमलव चार परसेंट एस सी, जो कि लिक्विड फॉर्म में आती है, का प्रयोग आप कर सकते हैं। इसका प्रयोग आप दो एम एल प्रति लीटर के हिसाब से घोल बनाकर आप अपनी खड़ी फसल पर छिड़काव करें तो आप अगेती झुलसा व सड़न गलन की समस्या से, चाहे वो फल में सड़न गलन लगी है, फल में कोई काला फंगस लगा हुआ है या पत्तियां पीली पड़ रही हैं या तना सड़ रहा है, तो आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, इसका छिड़काव कर सकते हैं। किसान भाइयों, Amistar_Top का छिड़काव दो एम एल प्रति लीटर के हिसाब से घोल बनाकर आप अपनी खड़ी फसल पर छिड़काव कर सकते हैं। यदि पौधे आपके लगभग साठ से पैंसठ दिन के हो गए हैं तो आप दो एम एल प्रति लीटर के हिसाब से घोल बनाकर छिड़काव कर सकते हैं। यदि पौधे अभी बहुत छोटे हैं, पैंतीस चालीस दिन के हैं, तो एक से डेढ़ एम एल की मात्रा का प्रयोग आपको अपनी खड़ी फसल पर, गोभी की खड़ी फसल पर करना चाहिए, जिससे कि आपकी फसल सुरक्षित हो सकती है और आप इस फंगस से छुटकारा पा सकते हैं। किसान भाइयों, आप इस दवा का पुनः प्रयोग लगभग आठ से दस दिनों में कर सकते हैं। यह एक प्रकार का कॉन्टेक्ट और सिस्टमेटिक फंगिसाइड होता है, जो कि पौधे की पूरे भाग में पहुंचकर सुचारू रूप से कार्य करता है और फंगस को या झुलसा को, सड़न गलन की समस्या को जड़ से ख़त्म करने का कार्य करता है। इसका प्रयोग करने से किसान भाइयों, आपकी फसल में फसलें जो गोभी की फूल होते हैं उनमें समक चमक आ जाती है, फूल फटने की समस्या ख़त्म हो जाती है, पौधे हरे भरे रहते हैं, पत्तियां एकदम हरी भरी व मुलायम होती हैं। आप देखते हैं कभी-कभी गोभी का फूल पीला भी पड़ने लगता है तो उसमें उसमें भी फंगस का अटैक होता है। आप Amistar_Top का प्रयोग करके आप इन सभी समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। किसान भाइयों, यदि आप गोभी की खेती बरसात के मौसम में करते हैं तो इस दवा का प्रयोग आप ज़रूर करें। किसान भाइयों, यह जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें। जय जवान, जय किसान।